जाहिन दोस्तों आज किस वीडियो में हम लोग सिखने वाले हैं कि किसी भी द्वीपद समिकण को प्रतियस्थापन बेदी से हल कैसे करते हैं यहाँ पर हमने कुल मिला करके दो सवाल लिया है लेकिन इन दोनों सवालों में से मैं केवल एक सवाल को आपको इतनी अच्छी तरह से समझा दूँगा कि आप एकदम असानी तरह से हल करना सिख जाएंगे यहाँ पहला सवाल हमने लिया है एकस माइनस य बराबर फोर और दोस्तों ये मानते हैं समिकरण एक इसी परकार दूसरा लिया हमने थ्री एकस पलास टू आई बराबर 27 दोस्तों सबसे पहले आपको कुछ इसी परकार से लिक लिना है अब इसमें करना ये होता है ना कि कमान निकाल लिजिए या तो एकस कमान निकाल लिए या तो वाई कमान निकाल लिए अब मान निकालते कैसे हैं तो सबसे पहले आपको लिखना पढ़ेगा कि समीकरण एक से समीकरण एक से तो यहाँ पर समीकरण एक है एकस माइनस वाई बराबर फोर अब दोस्तों हमने य करता हूं कि x बराबर 4 और ये वाला है माइनस y अगर आप इसको लाएंगे इधर तो हो जाएगा पलस में y यानि कि आप ये कर सकते हैं कि x कमान हो जाएगा 4 4 plus y सिधह सायं पे x कमान निकल गया 4 PLUS y अब दोस्तों ढ़िए आपको x कमान मिल जाता है तो आप लिखिएगा कि x कमान समय करण 2 में रखने पर x कमान समय करण 2 में रखने पर यानि कि बहुत सिंपल बात है कि आप समय एक से किसी एक कमान निकालोगे जिस कमान निकालोगे उस कमान समिक्ण 2 में रख देना है तो यहाँ पे समिक्ण 2 है 3X पलस 2Y बराबर 27 दोस्तों यहाँ पर X कमान हमने निकाल ला है 4 पलस Y, तो जहां भी X है, वहां रख देंगे 4 पलस Y, यानि कि ये वाला तीन अपने अस्थान पे, इस जगह X था, तो X कमान मिला है 4 पलस Y, तो हमने कुछ इस परकार से रख दिया, पलस में 2Y अपने अस्थान पे, बराबर 27 अपने अस्थान पे, दोस्तों, आपको पता है यदि किसी भी कोष्टक के बाहर कोई अंक होती है, तो ये वाला अंक किसी कोष्टक के अंदर, जितने संख्या होते हैं, सब में गुड़ा करता है, तो ये वाला 3, 2, 9 गुड़ा करेगा, जब 3 गुड़ा करेगा 4 में, तो हो जाएगा 3 गुड़ा करेगा Y में, तो हो अगर आप इसको लाएंगे इधर तो हो जाएगा माइनस में 12 यानि कि ये वाला पलस था पलस में इधर आया तो माइनस में हो गया अब 5Y बराबर हो जाएगा 27 में घटाएंगे 12 तो बचेगा 15 यानि कि Y कमान हो जाएगा 15 बटा में 5 यानि कि ये वाला 5 था गुड़ा में इ कि इस परकार से आप समझ गया होंगे अब दोस्तों यहां पर केवल आपको y कामान मिला है लेकिन दोस्तों इससे पहले आपने x कामान निकाला था 4 पलस y जो कि यहां पर है अब दोस्तों यह बताई आप कि अगर आपको y कामान निकल गया 3 तो जहां पर y यह वहां 3 रखिए तो 4, 3, 7 ये X कमान हो गया तो इस प्रकार से आप X और Y कमान निकाल सकते हैं निकारता हूं कि आपको ये सवाल एकदम आसान तरह समझ में आ गई है अगर समझ आई हो तो इस दूसरे सवाल को हल किजिए और इसका एंसर इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट किजिए मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तरमस्कार जैहिंद